Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
सबसे पहले हमें लेने होंगे एक बड़े बर्तन में सूखे बेर। ये बेर सर्दियों में वही जिसे हम ताज़े बेर खाते हैं, जो पके लाल और हरे रंग के होते हैं, मार्केट में इजीली अवेलेबल होते हैं। तो यही मैंने सूखे स्टोर करके रखे हुए थे, जिन्हें मैंने एक बड़े बर्तन में ले लिया है। आज मैं आपको बताऊंगी, जैसे आपने बचपन में खाए होंगे, स्ट्रीट स्टाइल में खाए होंगे, अब भी मिलते हैं स्ट्रीट में, जहाँ पर इमली और काला खट्टा वगैरह मिलता है, वहाँ पर ये बेर आसानी से मिल जाते हैं उबले हुए, लेकिन घर पर ही हम इन्हें उबालेंगे। तो इसमें मैंने डाला हुआ है गर्म पानी। गर्म पानी डालने से इसकी जो सारी गंदगी है वो भी निकल जाएगी, इसके साथ ही साथ ये अच्छे से भीग जाएंगे। अब आप इसे अच्छे से मिक्स करके पानी के साथ में कवर कर दीजिए एक बड़ी प्लेट से और इसे रख दीजिए चार पाँच घंटे के लिए, या फिर उससे ज़्यादा आप रात भर के लिए भी इसे भिगो सकते हैं। इतने टाइम में ये अच्छी तरह से भीग जाएंगे। भीगने के बाद में चेक करते हैं, बेर काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब आप चाहे तो इसे एक दो पानी से धुल लीजिए, लेकिन हमने गर्म पानी में इसे डाल दिया था तो इसकी सारी गंदगी वैसे भी निकल चुकी है। अब हमें लेना होगा एक प्रेशर कुकर। इसमें हम बेर को डाल देंगे। तो इसे हम थोड़ा सा स्क्वीज़ करते हुए डालेंगे, इसके अंदर का जो पानी है उसे निकाल देंगे थोड़ा सा, या फिर आप छन्नी से भी छान सकते हैं इन्हें। तो प्रेशर कुकर में डालने के बाद में इसमें हम थोड़ा सा साफ़ पानी डाल लेंगे, और चाहे तो आप एक बार और इसे धुल लीजिए। पानी मैंने डाला हुआ है लगभग आधा लीटर के लगभग लूँगी, यानी कि दो कप मेजरिंग कप से। एक बार वॉश कर लिया है, दोबारा फिर से पानी ले लेते हैं इसमें। पानी डालने के बाद में हम इसमें डालेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो होता है गुड़, जिसकी वजह से जो बाहर का बेर होता है वो एकदम नेचुरल जूसी होता है और बहुत ही मीठा लगता है। तो गुड़ डाल दिया है मैंने इसमें सौ ग्राम के लगभग, छोटे छोटे टुकड़ों में डाल देना है। इसके बाद में अभी हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है, बाकी की चीज़ें हम इसमें बाद में ऐड करेंगे। ढक्कन बंद कर दीजिए और हम इसे तीन से चार सीटी लगा लेंगे हाई फ्लेम पर। तीन से चार सीटी में ये अच्छे से पक जाएगा। तो जब ये तीन चार सीटी होने के बाद में हम ढक्कन को खोलेंगे तो देखिए बेर आपको ये उबले हुए दिख रहे होंगे। अब आप कोई छन्नी लीजिए या फिर इस तरह की कोई कलछी ले लीजिए जालीदार, इसे हम बेर को निकाल लेंगे। ये बहुत ही अच्छी तरह से कुक हुए हैं, बिल्कुल मार्केट स्टाइल में हैं। आपको मैं अभी पास से भी दिखाऊंगी, बहुत टेस्टी लगते हैं ये खाने में। आप खाएंगे आपको बचपन की याद आ जाएगी और साथ ही साथ आपको भी बिल्कुल मार्केट वाला स्वाद घर पे मिल पाएगा। तो सारे बेर को अभी मैं निकालूंगी एक बड़े मिक्सिंग बोल में।
इसे थोड़ा सा ठंडा करना है। हल्का गर्म आप खा सकते हैं या फिर इसे पूरी तरह से ठंडा कर सकते हैं। उठा के आप फ्रिज में रख दीजिएगा, दो दिन भी आप इसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे रेड चिली पाउडर, यानी कि लाल मिर्च का पाउडर। तीखापन आप अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा। साथ ही हम इसमें यूज़ करेंगे ब्लैक सॉल्ट, यानी कि काला नमक। काला नमक थोड़ा ठीक से डालिएगा क्योंकि जो हमारे बेर हैं उसमें हमने गुड़ डाला था, मीठे थे। इसके साथ ही साथ हम डालेंगे रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, यानी कि भुने हुए जीरे का पाउडर। जिस तरह हम चाट वगैरह में डालते हैं वैसे ही हमें इसमें डालना है। और अब आप इसे सिंपली टॉस कर दीजिए या फिर स्पून की सहायता से इसे मिक्स कर लीजिए। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और मिर्च वगैरह आप अपने हिसाब से एडजस्ट करें। अब यहाँ पर देखिए, ये मेरे पास सहतूत का पत्ता है और एक टूथपिक है। मैं इसे थोड़ा अलग तरीके से प्रेजेंट करने वाली हूँ। तो देखिए, मैं सहतूत के पत्ते से ही कटोरी बनाऊँगी। तो पीछे की साइड से इसे ऐसे मोड़ दिया है और टूथपिक की सहायता से या फिर किसी और पतली लकड़ी की सहायता से आप इसे पिनअप कर दीजिए। इसके बाद में मैं इसमें ये बेर डाल दूँगी। इस तरह से डालने में ये काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। साथ ही साथ में जब बचपन में हम खाते थे तो कुछ इसी टाइप से हमें मिलते थे, ये जो बेचने वाले आते थे ना, या फिर अभी भी आप स्ट्रीट स्टाइल में जाइए तो आपको इसी तरह की कटोरियों में मिलेगा, सूखे पत्ते की कटोरी में आपको ये मिलेंगे। और इसी तरह से मैं बाकी के जो बेर हैं उन्हें प्रेजेंट करूँगी। और अब आप इन्हें वैसे खा सकते हैं, बस मैं आपको प्रेजेंटेशन का तरीका दिखा रही हूँ, आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, जो कि थोड़ा सा यूनिक है, साथ ही साथ बहुत ही नेचुरल है, अट्रैक्टिव भी है। मुझे उम्मीद है वीडियो को आप एंजॉय कर रहे होंगे, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक they दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। आगे की वीडियोस में आप क्या देखना चाहेंगे तो मैं आपके लिए वही कोशिश करूँगी बनाने के लिए। अचार का सीज़न चल रहा है तो आप जा सकते हैं मेरे चैनल पर, अचार की वीडियोस भी देख सकते हैं। और आपका ये जो boiled berries है, यानी कि उबला हुआ बेर है, ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। मैंने इसे इस तरह से पत्ते के कोन में सर्व कर दिया है। ऊपर से थोड़ा सा काला नमक और स्प्रिंकल कर दूंगी। और आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर। फिर आऊँगी किसी अच्छी सी वीडियो।